हेलो स्टूडेंट्स, मैं रेखा शर्मा आपकी BSc part first semester first paper third physical chemistry की ऑनलाइन क्लास ले रही हूँ। पिछले लेक्चर में मैंने आपको एक बाइनरी नंबर को decimal नंबर में कन्वर्ट करना बताया था। आज के लेक्चर में हम एक decimal डिजिट को बाइनरी नंबर के अंदर कैसे कन्वर्ट करेंगे इसे डिस्कस करेंगे। Decimal संख्या को बाइनरी संख्या में परिवर्तित करना। एक decimal संख्या को बाइनरी संख्या में बदलने के लिए decimal संख्या को लगातार दो से विभाजित करते हैं या डिवाइड करते हैं और प्रत्येक विभाजन के पश्चात शेषफल या रिमाइंडर को लिखा जाता है। अंतिम बाइनरी संख्या प्राप्त करने के लिए सभी शेषफलों या रिमाइंडर्स को उल्टे क्रम में लिखते हैं। इस क्रम में सबसे पहला अंक एमएसबी यानी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट और अंतिम अंक एलएसबी या लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट कहलाता है। इस विधि को डबल डैबल मेथड भी कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमें decimal संख्या 21 सबस्क्रिप्ट 10 को एक बाइनरी संख्या में परिवर्तित करना है तो इसके लिए सबसे पहले हम 21 को 2 से डिवाइड करेंगे, क्योंकि ये 10 टाइम्स इसके अंदर डिवाइड होता है, तो और इसका रिमाइंडर 1 जो है इसे हम साइड में लिखेंगे। नेक्स्ट 10 को हम अगेन 2 से डिवाइड करेंगे और क्योंकि ये 5 टाइम्स जा रहा है तो 10 के नीचे हम 5 लिखेंगे और जो रिमाइंडर 0 है उसको हम साइड में लिख देंगे। अगेन 2 से डिवाइड करने पर ये 2 टाइम्स जा रहा है तो 2 को हम 5 के नीचे लिखेंगे और रिमाइंडर 1 को हम इस 0 के नीचे लिखेंगे। अगेन 2 को 2 से डिवाइड करने पर 1 टाइम्स जाएगा तो रिमाइंडर 0 लिखेंगे और क्योंकि लास्ट में 0 बच रहा है तो इसका जो रिमाइंडर है 1 उसको हम साइड में लिख देंगे। तो इस तरह जो हमारा रिमाइंडर है उसको हम नीचे से ऊपर की ओर यानी उल्टे क्रम के अंदर इसको देखेंगे तो ये जो सबसे निचला डिजिट हमें प्राप्त हो रहा है वो उसका एमएसबी कहलाएगा और ऊपरी डिजिट जो है वो इसका एलएसबी कहलाएगा। तो यानी हम इसको एमएसबी से एलएसबी की ओर पढ़ेंगे तो ये संख्या होगी 10101 सबस्क्रिप्ट 2। तो ये बाइनरी संख्या जो है हमारी decimal संख्या 21 के इक्विवेलेंट होगी।
एक और एग्जाम्पल अगर हम देखें, अगर हमें डेसिमल संख्या 100 सबस्क्रिप्ट 10 को एक बाइनरी संख्या में बदलना है तो अगेन हम सबसे पहले 100 को 2 से डिवाइड करेंगे और क्योंकि ये डिवीजन 50 टाइम्स होगा तो 50 को हम 100 के नीचे लिखेंगे और रिमाइंडर साइड में ज़ीरो लिखेंगे। अगेन 50 को 2 से डिवाइड करने पर ये 25 टाइम्स जाएगा और रिमाइंडर ज़ीरो को हम साइड में लिखते जाएंगे। अगेन 25 को 2 से डिवाइड करने पर 12 लिखेंगे और रिमाइंडर 1 होगा। 12 को 2 से डिवाइड करने पर 6 लिखेंगे और रिमाइंडर हमारा ज़ीरो होगा। इसी तरह 6 को 2 से डिवाइड करने पर ये 3 टाइम्स जाएगा और रिमाइंडर हमारा अगेन ज़ीरो होगा। 3 को 2 से डिवाइड करने पर 1 टाइम्स डिवाइड होगा और हमारा रिमाइंडर 1 होगा और लास्ट में जो हमारा 1 बच रहा है तो ये हमारा रिमाइंडर होगा। तो इस रिमाइंडर को एमएसबी से एलएसबी यानी उल्टे क्रम में नीचे से ऊपर की तरफ अगर हम लिखेंगे तो ये डिजिट्स होंगे one one zero zero one zero zero subscript two, यानी ये जो बाइनरी नंबर है ये हमारी डेसिमल संख्या 100 के इक्विवेलेंट होगी। डेसिमल भिन्न को बाइनरी के अंदर परिवर्तित करना या converting decimal fraction into binary number. Decimal भिन्नों को बाइनरी संख्या में बदलने के लिए इसको लगातार दो से गुणा किया जाता है या मल्टीप्लाई किया जाता है और जो गुणनफल हमें प्राप्त होता है उसके डेसिमल से बाएं के अंक यानी लेफ्ट साइड के जो अंक हैं उसको हम नोट करते जाते हैं। इन्हें कैरी कहते हैं। इन कैरी अंकों को सीधे क्रम में पॉइंट से लिखने पर तुल्यांक बाइनरी भिन्न हमें प्राप्त होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमें 0.4274 सबस्क्रिप्ट 10 इसको बाइनरी अंक में बदलना है तो सबसे पहले हम इस नंबर को लिखेंगे 0.4274 और इसको हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। जो हमें मल्टीप्लाई करने पर नंबर प्राप्त हो रहा है वो है 0.8548। इसमें पॉइंट के लेफ्ट साइड का जो अंक है उसको हम यानी ज़ीरो को हम एज कैरी लिख लेंगे।
इस गुणनफल से प्राप्त नंबर को अगेन हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें जो नंबर प्राप्त हो रहा है वो है one point seven zero nine six. इसमें अगेन पॉइंट के लेफ्ट साइड का अंक यानी वन को हम कैरी के रूप में लिखेंगे और शेष बचे point seven zero nine five इस जो अंक है इसको हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करने पर हमें प्राप्त हो रहा है one point four one nine. तो इसमें फिर से हम पॉइंट के लेफ्ट साइड के अंक वन को कैरी के रूप में लिखेंगे और जो शेष डिजिट है पॉइंट फोर वन नाइन इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें one point eight three eight प्राप्त होगा। इसके भी जो पॉइंट के लेफ्ट वाला डिजिट है वन, इसको हम एज कैरी के रूप में लिख लेंगे। इन कैरी अंकों को अगर हम क्रम से लिखेंगे तो हमें हमारी बाइनरी संख्या प्राप्त होगी। फॉर एग्जाम्पल 0.0110 सबस्क्रिप्ट 2, ये जो हमारा बाइनरी नंबर है ये हमारी डेसिमल संख्या 0.4274 के इक्विवेलेंट होगी। एक और एग्जाम्पल लें हम, अगर हमें डेसिमल संख्या 29.65625 सबस्क्रिप्ट 10 को बाइनरी संख्या में परिवर्तित करना है तो इसमें जो संख्या का जो पूर्णांक भाग यानी जो इंटीजर है वो है 29। तो इस 29 को बाइनरी संख्या में कन्वर्ट करने के लिए हमें 29 को 2 से लगातार डिवाइड करना होगा और 29 को 2 से डिवाइड करने पर 14 टाइम्स ये इससे डिवाइड होगा और रिमाइंडर 1 होगा। इसी प्रकार 14 को 2 से डिवाइड करने पर 7 टाइम्स जाएगा और रिमाइंडर 0 होगा। 7 को 2 से डिवाइड करने पर 3 टाइम्स इसका भाग जाएगा और रिमाइंडर 1 होगा। 3 को 2 से डिवाइड करने पर 1 टाइम्स ये डिवाइड होगा और रिमाइंडर 1 होगा और लास्ट में जो हमारा 1 है ये हमारा रिमाइंडर होगा। तो इसको हम उल्टे क्रम में अगर लिखेंगे तो इस 29 के जो इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर होगा वो है 11101 सबस्क्रिप्ट 2। तो ये जो नंबर है ये हमारी पूर्णांक भाग यानी जो हमारा इंटीजर है 29 उसके इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर है। जो इसका भिन्नात्मक यानी फ्रैक्शनल भाग है उसको बाइनरी नंबर में बदलने के लिए हम मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज़ करेंगे, जिसमें हम 0.65625 इसको लगातार 2 से मल्टीप्लाई करेंगे।
तो 0.65625 इसको 2 से मल्टीप्लाई करने पर जो हमें डिजिट्स प्राप्त होंगे वो हैं 1.31250। इसमें पॉइंट के लेफ्ट साइड का अंक वन हम कैरी के रूप में लेंगे और शेष बचे three one point three one two five zero को हम अगेन टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें zero point six two five zero zero number प्राप्त हो रहा है। इसमें ज़ीरो को हम अगेन कैरी के रूप में लेंगे और शेष बचा zero point six two five zero zero इसको हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे। टू से मल्टीप्लाई करने पर हमें one point two five zero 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 प्राप्त होगा। इसमें भी अगेन हम पॉइंट के लेफ्ट साइड का वन जो है वो कैरी के रूप में लेंगे और शेष बचा point two five zero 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 उसको हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे और इस तरह इस प्रोसेस को हम लगातार दोहराते रहेंगे। और कैरी अंकों को अगर हम क्रम से लिखेंगे तो हमें जो ये अंक प्राप्त होंगे वो हैं zero point one zero one zero one subscript two, जो कि हमारे भिन्नात्मक बाइनरी नंबर zero point six five six two five के इक्विवेलेंट है। तो अगर हम जो हमारी जो डेसिमल संख्या थी पूरी twenty nine point six five six two five, तो दोनों पार्ट्स के जो इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर्स हैं इसको हम इसमें लिखेंगे। तो 29 के लिए जो हमें प्राप्त हुआ था वो नंबर है one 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 zero one point, और जो भिन्नात्मक यानी फ्रैक्शनल पार्ट है उसके इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर था वन ज़ीरो वन ज़ीरो वन। तो ये पूरा हमारा हमारे डेसिमल नंबर के इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर प्राप्त होगा। एक और एग्जाम्पल लें, डेसिमल संख्या 0.85 को बाइनरी संख्या में परिवर्तित करना। तो इसके लिए अगेन हम, क्योंकि ये एक फ्रैक्शनल पार्ट है, भिन्नात्मक संख्या, तो इसके लिए हम इस पार्ट को लगातार दो से मल्टीप्लाई करेंगे। तो 0.85 को 2 से मल्टीप्लाई करने पर जो हमें डिजिट प्राप्त हो रहा है 1.7, इसमें 1 को हम कैरी कर लेंगे और 0.7 को हम फिर से 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। प्राप्त नंबर 1.4 में से 1 जो है वो हमारा कैरी होगा और 0.4 को हम फिर से 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। इस प्रकार प्राप्त नंबर 0.8 में से 0 हमारा कैरी होगा और 0.8 को फिर हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और इस तरह से हम इस प्रोसेस को कंटिन्यू करते रहेंगे। इन कैरी अंकों को अगर हम क्रम से रखें तो हमारी डेसिमल संख्या 0.85 सबस्क्रिप्ट टेन इसके इक्विवेलेंट जो हमारा बाइनरी नंबर है वो होगा zero point one one zero one one zero subscript two. इस क्रिया में छः बाइनरी अंक होने के बाद हमने बदलने की जो प्रक्रिया है वो बंद कर दी है, इसलिए जो भी हमको रिजल्ट्स प्राप्त होते हैं वो बाइनरी संख्या के लगभग तुल्य होते हैं, यानी अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज़ हैं। परिशुद्ध या एक्यूरेट परिणाम प्राप्त करने के लिए ये दो से गुणा करने का जो की जो प्रक्रिया है इसको हम तब तक कंटिन्यू करते हैं जब तक कि हमें आवश्यकता अनुसार अंक प्राप्त नहीं हो जाते। Thank you.